सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जोलो इन्वेस्टिंग को और बेल आइकन को दबाइए रेगुलर अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल जोलो इन्वेस्टिंग में। मैं हूं आपका दोस्त नरोत्तम दुबे और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं क्राफ्टमैन ऑटोमेशन आईपीओ के बारे में। <coughs> इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये कंपनी कब इस्टेब्लिश हुई थी, इस कंपनी का बिजनेस क्या है और किस सेक्टर्स में ये लीडिंग प्लेयर है। साथ ही साथ हम यह भी जानेंगे कि इस कंपनी का कौन-कौन कस्टमर बेस है, मतलब किस किस कस्टमर के साथ ये डील करती है। हम इस वीडियो के बीच में हम इसके फाइनेंशियल को भी देखेंगे, इसके रेवेन्यू को जानेंगे कि इसका रेवेन्यू कहाँ से कितना आ रहा है। और जो भी व्यक्ति इस आईपीओ में इन्वेस्ट करता है या आईपीओ में इन्वेस्ट करने की सोच रहा है तो उसे यह वीडियो पूरा ज़रूर देखना चाहिए। So without wasting time let's start our video. तो आप जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आईपीओ ओपन हो रहा है 15 मार्च को और आईपीओ की क्लोजिंग डेट है 17 मार्च। ओके, कंपनी के बारे में बात करते हैं। कंपनी कब इनकॉर्पोरेटेड हुई थी? सो कंपनी नाइनटीन, 1986 में कंपनी इस्टेब्लिश हुई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पर 1986 में कंपनी स्थापित हुई, यानी हम मान सकते हैं कंपनी काफ़ी पुरानी है, कोई नई कंपनी नहीं है। और कंपनी जो, उम, वर्क करती है वो तीन सेक्टर में वर्क करती है। आप देख सकते हैं कंपनी एक इंजीनियरिंग कंपनी है। पहले मैं आपको बता दूं, कंपनी डिज़ाइन और manufacture of range of engineering product, क्या बनाती है? इंजीनियरिंग प्रोडक्ट बनाती है। और बता दूं, मैंने जैसे आपको बताया कि लीडिंग, लीडिंग प्लेयर है। किस चीज़ में लीडिंग प्लेयर है? ट्रैक्टर्स के जो ब्लॉक बनते हैं ना, सिलेंडर ब्लॉक, उसमें ये लीडिंग प्लेयर है। आप देखिए सिलेंडर ब्लॉक बनते हैं जो ट्रैक्टर्स में बनते हैं, उस सेगमेंट में ये लीडिंग प्लेयर है। ओके, तो कंपनी का जो बिजनेस है वो जनरली तीन की सेगमेंट में ऑपरेट होता है, जिससे हम देख सकते हैं। पहला है automotive power train and other, second one automotive aluminium project, मैं अभी आपको सारी चीज़ें दिखाऊंगा, और इंडस्ट्रियल एंड इंजीनियरिंग। सो इस तीन सेगमेंट में कंपनी अपना बिजनेस करती है। तो कंपनी के तो कंपनी के कुछ आप देख सकते हैं इक्विपमेंट देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं हॉस्ट है, इंडस्ट्रियल गियर्स हैं, इंजन्स हैं, क्रेन है। ओके, तो ये सारी चीज़ें इक्विपमेंट जो इंजीनियरिंग से संबंधित होते हैं, गाड़ियों में, ट्रैक्टर में लगते हैं, वो सारी चीज़ें कंपनी बनाती हैं। और कंपनी के जो क्लाइंट हैं बहुत बड़े-बड़े क्लाइंट हैं, आप देख सकिए नीचे देखिए कंपनी के जो क्लाइंट हैं जिससे वो, उम, अपना सामान बेचती है। जनरली ये इंजीनियरिंग प्रोडक्ट बनाती है, तो ये कंपनियाँ भी लगभग ऐसी ही ट्रैक्टर वाली होना, होंगी। तो आप देख सकते हैं टाटा मोटर्स बड़े-बड़े प्लेयर में। ओके, और टाटा Cummins, Mahindra and Mahindra, Royal Enfield, आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े नाम, स्कॉट, अशोक लेलैंड, ओके। तो ये बड़े बड़े जो कंपनियां हैं भारत की, उन कंपनियों को ये अपना माल सप्लाई करती है। तो इसका ये कस्टमर बेस में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि छोटी मोटी कंपनियों को ये अपना माल नहीं देती। अभी बात करते हैं इसकी कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ, इसकी ताकत क्या है, क्या इसमें जो अच्छी चीज़ है जिससे हमें इसे इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए। तो आप देख सकते हैं फर्स्टली इंजीनियरिंग प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। चूँकि हमें पता है कि ट्रैक्टर की बिक्री ऐसा तो नहीं है कि ख़त्म ही हो जाएगी या गाड़ियाँ बेचना बंद हो जाएगी, ऐसा नहीं होता, इसलिए इसकी डिमांड हमेशा बनती रहेगी। आप देख सकते हैं इंजीनियरिंग प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है और कई प्रकार की इंजीनियरिंग मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी हमें देती है। कई प्रकार के स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट डिज़ाइन कैपेसिटी भी इनकी अच्छी है और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस भी इनकी काफ़ी अच्छी है। ओके, और कंपनी के प्रमोटर की बात करें तो श्री निवासन रवि इसके प्रमोटर हैं। और आपके सामने मैंने फाइनेंशियल का भी चार्ट लगाया है, आप देखिए यहाँ पर टोटल एसेट, इनके जो एसेट हैं मार्च 18 में इनके एसेट लगभग उन्नीस हज़ार नौ सौ चौरानवे मिलियंस में थे। ओके, उसके बाद बढ़ते हुए तेईस हज़ार समथिंग पहुँच गए। उसके बाद अभी अभी ये पूरा कैलकुलेट नहीं हुआ, दिसंबर तक का डाटा हमारे पास है जिस जो शो कर रहा है कि आप इसकी कंपनी के एसेट लगभग बाईस हज़ार से ऊपर मिलियन से ऊपर हैं, जो कि एक अच्छी ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। इसकी एसेट में लगातार हमें ग्रोथ होती दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं टोटल रेवेन्यू की। रेवेन्यू की बात करते हैं तो पंद्रह हज़ार मिलियंस में इनके रेवेन्यू थे अठारह में। उसके बाद मिल इनके रेवेन्यू बढ़ते गए, अठारह अठारह हो गए हैं। उसके बाद देखिए अब पंद्रह हज़ार समथिंग हो गए हैं। लेकिन अभी अभी इसके जो अभी दिख रहे हैं दिसंबर तक, इकतीस दिसंबर तक का डाटा है, उसमें दस हज़ार इनका टोटल दस हज़ार मिलियन में इसका टोटल डाटा रेवेन्यू दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं प्रॉफिट की। प्रॉफिट इनका पहले अठारह में तीन सौ पंद्रह था मिलियंस था, उसके बाद एकदम बड़ा, बहुत ज़्यादा डबल, लगभग तीन गुना हो गया, नौ सौ तिहत्तर मिलियन इनका प्रॉफिट हुआ। उसके बाद थोड़ा कम हो गया, यहाँ पे चार सौ दस हो गया, लेकिन यहाँ पे अभी लगभग हाफ क्वार्टर ही बीता हुआ है, लेकिन फिर भी इसका पाँच सौ छः करोड़ या मिलियंस में इनका यो हमें प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। ओके, अब ये क्यों ला रहे हैं इशू? इशू इसलिए ला रहे हैं क्योंकि इनको रीपेमेंट करना है। कोई डेट होता है, कंपनी क्यों लाती है फंड रेज करने, इसलिए कर रही है क्योंकि इसको कुछ डेट है और बोरोइंग को अपनी कंप्लीट करना है। ओके, तो आप देख सकते हैं। अब इन इनमें हम देखेंगे कि क्राफ्टमैन ऑटोमेशंस आईपीओ की डिटेल पंद्रह तारीख से स्टार्ट हो रहा है, सत्रह को एंड हो रहा है और IPO size कितना है? IPO SIZE है चौदह सौ नब्बे पर इक्विटी शेयर, मतलब एक शेयर, एक शेयर खरीदने के लिए आपको चौदह सौ नब्बे रुपये देना पड़ेंगे। ओके, कट ऑफ साइज़ है और आपको दस लॉट मिलेंगे। ओके, यहाँ पे इशू साइज़ देखिए कितना है, इशू साइज़ आठ सौ तेईस करोड़ का इशू साइज़ है, जो कि काफ़ी बड़ा एक इशू साइज़ है। अब इसमें देख सकते हैं कि फ्रेश इशू कितना है और ऑफर फॉर सेल कितना है। फ्रेश इशू माने नया, नया शेयर, ऑफर सेल मतलब जो प्रमोटर होते हैं वो अपना माल बेच रहे होते हैं। तो इस कंपनी में देखिए फ्रेश इशू कितना है, फ्रेश इशू लगभग 150 करोड़ का है, जो कि काफ़ी कम है। अगर तुलना करें इनके टोटल इशू साइज से तो ये काफ़ी कम है। और offer sale, offer for sale मतलब जो प्रमोटर अपना माल बेच रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है, सिक्स सेवन थ्री। मैं जनरली ऐसी कंपनी के साथ जाता हूँ जिसका ऑफर फॉर सेल कम होता है और फ्रेश इशू ज़्यादा होता है। सो अभी तो देखते हैं क्या करते हैं, लेकिन मैं अभी इसमें के बारे में ज़्यादा पॉजिटिव नहीं सोच रहा हूँ। इस कंपनी के बारे में थोड़ा मैं आपको, अम, काम दिखाता हूँ, इसके प्रोडक्ट के बारे में थोड़ा आपको दिखाता हूँ। ओके, जैसा कि हम देख पा रहे हैं इस कंपनी के बिजनेस के बारे में, आप देखिए यहाँ पे टोटल इंजीनियरिंग प्रोडक्ट ये कंपनी बनाती है। इंजीनियरिंग के जो भी इक्विपमेंट होते हैं छोटे वगैरह, सिलेंडर, सिलेंडर वगैरह, जैसे इंजन है तो कोई इंजन आपको दिखाई दे रहा है, इंजन बनाती है और सिलेंडर बनाती है, ये सारी चीज़ें ये कंपनी बनाती है। तो कंपनी तो अच्छी है, कोई परेशानी नहीं है, बट ये अपना माल ज़्यादा बेच रहे हैं इसलिए थोड़ा इसमें डाउट हो रहा है। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिव पावर ट्रेन और भी इनके प्रोजेक्ट हैं, ऑटोमेटिव एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के भी देखिए कितने सारे <coughs> इनके इक्विपमेंट हैं, सॉरी। और यहाँ पे जो कोई इंजीनियरिंग वर्क कर रहे हैं, डिज़ाइन बना रहे हैं, तो ओवरऑल कंपनी ठीक है, बट अभी वेट करते हैं। सोलह तारीख पंद्रह को इशू ओपन हो रहा है, सोलह तक देखते हैं कि बड़े-बड़े प्लेयर्स में क्या करते हैं, उसके बाद ही हम अपनी डिसीजन लेंगे कि इसमें करना क्या है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।